हाय एवरीबॉडी, JTET 2024 हम लोग जान रहे हैं और इससे क्या है कि बहुत सारे बच्चे इसमें परेशान भी हो रहे हैं। परेशान इसलिए हो रहे हैं क्योंकि उनको प्रॉपर सिलेबस दिया ही नहीं गया है और बच्चे पढ़ने के लिए पढ़ तो रहे हैं बट उनको एग्जैक्ट मालूम नहीं है कि एग्जाम में आएगा क्या। नॉर्मली तो हम लोग देखते हैं कि ये सीटेट जैसा ही है, सीटेट में जैसा होता था एज इट इज यहाँ पे भी हो रहा है। बट इसमें प्रॉब्लम क्या है कि हमारा जो सिक्स टू एट के लिए जो सिलेबस दिया गया है, जैसे maths science के लिए, एसएसटी के लिए और लैंग्वेज टीचर के लिए, तो हमारा इसमें सिलेबस क्या होगा, कहाँ से पूछा जाएगा। तो देखिए, आप जान रहे हो कि जो आप सिक्स टू एट के लिए अगर फिल कर, कर रहे हो तो आपको ग्रेजुएशन होना कंपलसरी होता है। That means कि आपने ग्रेजुएशन कर रखा है, तो अगर ग्रेजुएशन किए हो तो ये जो बोला गया था ये पीडीएफ के थ्रू एक नोटिस था, आप देखोगे तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन के थ्रू जो पीडीएफ आया था तो उसमें था कि आपका ग्रेजुएशन लेवल से क्वेश्चंस रहेंगे। मीन्स कि हमको यहाँ से माइंडसेट ये हो गया कि आपका बेसिक तो रहेगा ही, साथ साथ आपका जो लेवल होगा सिक्स टू एट के लिए जो maths science और एसएसटी का, वो ग्रेजुएशन लेवल तक का होगा क्योंकि आपने ग्रेजुएशन कर रखा है। इसलिए अभी सहायक आचार्य एग्जाम हुआ था तो इसमें भी हम लोग यही देखे थे कि सहायक आचार्य एग्जाम में भी जो सिक्स टू एट वाले हैं वो जो भरे थे उनको ग्रेजुएशन लेवल तक का पूछा गया था क्वेश्चंस, और वन टू फाइव के लिए प्लस टू लेवल तक का पूछा गया था। तो ऐसे इसलिए होता है क्योंकि हम लोग जान रहे हैं कि जो डीएलएड वाले कैंडिडेट है वन टू फाइव के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो वन टू फाइव मतलब कि प्लस टू और प्लस में डीएड, तब आप जाकर क्या कर सकते हो, इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और अगर आपको six to six to eight apply करना है तो प्लस टू के साथ आपको ग्रेजुएशन भी होना चाहिए और प्लस में डीएलएड, तो आप दोनों अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन बीएड वाले कैंडिडेट सिर्फ यही अप्लाई कर सकते हैं, उनके लिए ऑप्शंस नहीं है। तो प्लस टू मतलब कि आपने ट्वेल्थ कर रखा है तो आपसे ट्वेल्थ आपसे ट्वेल्थ लेवल तक का क्वेश्चंस पूछेंगे, मतलब कि इसमें जो आपका मैथ्स रहेगा और जीके जीएस रहेगा, ये सब जो क्वेश्चंस होंगे आपका आपका ट्वेल्थ लेवल तक का, मतलब ऐसा बोला गया है बट ऐसा होगा नहीं, आप निश्चिंत रहो, इतना ज़्यादा टफ नहीं पूछेंगे आपसे। ट्वेल्थ लेवल तक अगर मैथ्स पूछना स्टार्ट करेंगे तो सब कैंडिडेट इसी में बच जाएंगे। और टाइमिंग जो होता है, टाइमिंग हमारा कम होता है। सीटेट में भी आप लोग देखे होंगे कि सीटेट में कितना टफ हो जाता है टाइम मैनेजमेंट करना। सबसे ज़्यादा बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं कि अगर घर में आकर वो क्वेश्चन बनाए तो हंड्रेड पार कर जाते हैं, बट वहीं पे उनका क्वालिफाइड भी नहीं हो पाता है। ठीक है, तो ये सिर्फ और सिर्फ टाइम मैनेजमेंट के कारण। अगर ट्वेल्थ लेवल तक का ये क्वेश्चन देने लगे तो हम लोग कोई भी क्वालिफाइड करना मुश्किल हो जाए क्योंकि क्वेश्चंस लेंदी हो जाएंगे ना, इसके वजह से। अब बात करते हैं कि आपका पैटर्न क्या है। तो पैटर्न देखिए जैसा सीटेट में था एज इट इज है, लेकिन थोड़ा सा चेंजेस क्या है। जैसे सीडीपी पहले इसमें ट्वेंटी मार्क्स का होता था सीडीपी, आप देखेंगे टू थाउजेंड सिक्सटीन और ट्वेल्व में जो हुआ था, बट यहाँ पे थर्टी मार्क्स का है। अब लैंग्वेज वन में क्या है, Hindi English उर्दू, मतलब जिनको उर्दू लेना है उनको English लेना कंपलसरी है, वो Hindi के साथ नहीं जा सकते हैं। और Hindi English मतलब कोई भी आप हैं, English है Hindi है, तो आपको English लेना है जो कि थर्टी मार्क्स का होगा। इसमें डिवीजन कर लो, फिफ्टीन फिफ्टीन मार्क्स का आपका होगा। ठीक है, लैंग्वेज टू आपका रीजनल लैंग्वेज होगा, यहाँ पे आप Hindi English भी चूज कर सकते हो। इसमें अगर English चूज कर लिए हो और Hindi तो आप इसमें भी Hindi English चूज कर सकते हो, इसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। जो भी खोटा वगैरह जो भी आप चूज करना चाहते हो, बहुत सारे ऑप्शन है, आप देख लीजिएगा। ये टोटल थर्टी मार्क्स का होगा, मैथ्स आपका थर्टी मार्क्स का होगा। और एक चेंजेस यहाँ पे क्या है, जीएस, पहले हमारे यहाँ पे ईवीएस होता था, ठीक है, जैसे सीटेट में ईवीएस था, तो यहाँ पे आपको जीके जीएस देखने को मिलेगा फिफ्टीन फिफ्टीन मार्क्स का, ठीक है। अब इसमें भी सिक्स टू एट में बात करते हो तो इसमें भी सेम है, थर्टी मार्क्स का, ये भी आपका सेम है, Hindi उर्दू और English, ये रीजनल लैंग्वेज यहाँ तक आपका सीधा सीधी है। बात करते हैं मैथ्स और साइंस, जैसे कि जो भी लैंग्वेज टीचर है, आप Hindi English या उर्दू, मतलब जो भी लैंग्वेज टीचर आप ग्रेजुएशन में आपने लैंग्वेज कर रखा है, तो आपको यहाँ पे क्या चूज करना होगा। लैंग्वेज टीचर के लिए दो ऑप्शन है, एस एस टी भी ले सकते हैं और maths science भी ले सकते हैं। बहुत बच्चे ऐसे, उनके लिए बेटर है, बहुत कैंडिडेट ऐसे होते थे जिनका English है लेकिन उनका मैथ्स भी अच्छा होता है और साइंस भी अच्छा होता है, तो वैसे कैंडिडेट आप इसको भी चूज कर सकते हो, तो ये आपके लिए बहुत बेटर होगा, ठीक है। लेकिन अब ये टोटल मार्क्स आपका 150 का है, इसमें भी 150 मार्क्स का है, जिसमें QualifyingMarks है जनरल वालों के लिए 90, इसमें भी जनरल वालों के लिए 90 है। और अगर हम ओबीसी की बात करते हैं तो ओबीसी का 75 होगा और इसमें भी 75 होगा। लेकिन ओवरऑल अगर आप इतना कंडक्ट करते हो that is not good for you, क्योंकि आप क्वालिफाइड नहीं करोगे। कब? जब यहाँ जैसे कि आपका 30 मार्क्स है तो 30 मार्क्स में आपको 40% लाना होगा सभी सेक्शन में, ठीक है। सभी सेक्शन में आप 40% मीन्स कि 12 मार्क्स आपको हर एक सेक्शन से कंडक्ट करना होगा, और 60 में से अगर 40 निकालते हो तो इसमें भी आपको 24 के अराउंड आपको लाना होगा, ठीक है। तो ऐसे आप देखेंगे तो मतलब समझिए कि सभी सेक्शन में अगर 11 हुआ तो आप क्वालिफाइड नहीं कहलाओगे, तो ये भी आपको ध्यान रखना, ये चेंजेस किया गया है यहाँ पे, ठीक है। लेकिन अब इसको हम लोग देखते हैं कि इतना सारा चेंजेस हुआ है तो अब इस बीच में हम लोग पढ़े कैसे, अभी तक सिलेबस आया नहीं है। तो देखिए जो सिलेबस है ना आपका, सिलेबस के लिए आप एक चीज़ से जा सकते हो, जैसे कि हम एक आपको बुक के बारे में बता रहे हैं, that is जो बुक है आपका वो बेटर बुक है, बेस्ट बुक है, वो चक्षु प्रकाशन की है और इसके थ्रू आप जाइएगा तो आपका अच्छा प्रिपरेशन होगा। इसमें सिलेबस के, नया सिलेबस के अकॉर्डिंग यहाँ पे सारा क्वेश्चंस दिए गए हैं, प्लस में सोल्ड पेपर भी है 2016 और 12 का, तो आप इसके थ्रू जाइए। और लिंक आपका सारा कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, FLIPKART, Amazon, मीशो, स्नैपडील, यहाँ से आप परचेस कर सकते हैं। लिंक आप जाकर चेकआउट कीजिए। बुक्स के बारे में इंक्वायरी भी लेना है तो सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप एक बार देख लीजिए। और बुक्स का प्राइस अलग अलग वेरी करेगा, आप कहीं से भी परचेस कर सकते हैं, Amazon और या तो फिर FLIPKART से। तो ये बुक आपके लिए बेस्ट होगा, मंगवा कर आप प्रैक्टिस कीजिए। और इसका प्रैक्टिस सेट भी आता है जो कि बहुत अच्छा है, आप घर में भी प्रैक्टिस कर सकते हैं और इसमें नए सिलेबस के अकॉर्डिंग है, तो इससे अच्छा और बेटर आपके लिए क्या होगा, आप जाइए इस बुक के थ्रू परचेस कीजिए। परचेस करने में कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे झारखंड में बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, तो जो भी बुक्स आपको मिल रहे हैं आप उसके थ्रू पढ़िए तो आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखिए आपका इस तरीका से है, ओबीसी का, ओबीसी के लिए 75 है, जो कि ओबीसी को थोड़ा सा रिलैक्सेशन है जनरल वाले से, क्योंकि 15 मार्क्स का डिफरेंस है। और ये क्या है कि आ, अगर हम लोग सीटेट में बात करें तो सीटेट में 82 लाना होता था, 55% लाना होता था, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आपको 50% के अराउंड लाना होता है, इसीलिए हमारा 75%, अ, 75 मार्क्स आएगा आपका, तो आप क्वालिफाइड कहलाओगे। लेकिन हर एक सेक्शन में आपको 30% कंडक्ट करना होगा, मतलब ओबीसी के वाले के लिए 9 नंबर लाना होगा, कंपलसरी है। अगर 8 भी आता है तो आप क्वालिफाइड नहीं करते हो, ठीक है। तो ऐसे अपडेट के लिए, झारखंड का ऑथेंटिक अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा। वहाँ पे भी आपका बुक्स के बारे में सारा डिटेल्स दिया हुआ है, आप वहाँ से भी, अ, जाकर, अ, मतलब उसके बारे में डिटेल्स ले सकते हो। और प्लस में अगर मेरे से कांटेक्ट करना है, बात करना है, तो आप इंस्टाग्राम दिया हुआ है, वहीं लिंक दिया होगा, उस पर भी आप मैसेज कीजिएगा, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। So bye, take care everyone.